Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बिना वैक्स का आप पानी में कैंडल कैसे जला सकते हो। तो आपको सुनने में बहुत ही आश्चर्य होगा कि बिना वैक्स और पानी में कैंडल। जी हाँ, आपने बहुत ही सही सुना है कि बिना वैक्स का मैं पानी में कैंडल जलाना बताऊँगी। आप इसे बहुत ही सुंदर से डेकोरेट कर सकते हो, जो बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा। तो इस दिवाली आप ज़रूर इसे ट्राई करना और जलाना। जब आपके घर में कोई भी मेहमान आएंगे तो देखेंगे तो बहुत ही प्यारा सा लगेगा और आपसे पूछेंगे ये पानी में कैंडल आपने कैसे जलाया है। तो चलिए देखते हैं कि ये कैंडल कैसे बनते हैं।
तो सबसे पहले मैंने इस तरह के जैसे डिब्बे होते हैं प्लास्टिक के ना, जो पतले सोन पापड़ी वाले डिब्बे आते हैं इस तरह के, या चाहे ढक्कन हो, कोई भी आप डिब्बे के ढक्कन ले सकते हो जो बहुत ही पतले से प्लास्टिक हो, या पतली फाइल जो आती है प्लास्टिक वाली वो भी ले सकते हो। मतलब जो भी आपके घर में बेकार प्लास्टिक पड़े हों उनका यूज आप कर सकते हो। तो मैं देखिए इस तरह के ढक्कन है ना, तो इसका जो बीच का हिस्सा है गोल, मैं इसको काट लूँगी। तो इस तरह की कोई भी आप प्लास्टिक यूज कर सकते हो जो ईज़िली कट जाए। तो देखिए मैंने इसे गोल शेप पे काट लिया है। तो और फिर मैं इसके बीच में ये जो मोटे वाले सुई आते हैं ना, उससे मैं होल कर लूँगी। तो इस तरह से आप दो बार तीन बार ऐसे डाल के होल कर लीजिए कि अच्छे से थोड़ा बड़ा होल हो जाए उसमें। तो इसी तरह से मैंने और भी बनाए थे। तो देखिए मैंने इस तरह से बना लिए हैं। अब हमें करना है, कॉटन लेना है और इसका मैं कॉटन का बत्ती बनाऊंगी। तो बस देखिए इस तरह से थोड़ा नीचे मोटा सा और ऊपर लंबा सा करके आप उसे घुमा दीजिए। तो बस इस तरह से फूल बत्ती जैसे बनती है, बस उसी तरह से हमें बनाना है। और फिर इसके जो प्लास्टिक का मैंने गोल काटा है शेप ना, उसमें इस तरह आप लगा दीजिए बत्ती को। बस तीनों में इसी तरह से मैं लगा दूंगी। बस ये बनके मेरा रेडी। अब हमें करना है कोई भी शीशे का बाउल हो, चाहे ग्लास हो, चाहे कोई जार हो, कुछ भी आप ले सकते हो। बस उसमें मैंने कुछ आर्टिफिशियल फ्लावर है, पॉम्पम है और ये ग्लिटर है, मोतियाँ हैं, जैसे आपको डेकोरेट करना हो बस आप डेकोरेट कर सकते हो इसे। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ग्लिटर डाल दिया और बस पानी।
और ये जो मैंने प्लास्टिक में बत्ती लगा के रखी हुई थी उसमें बस थोड़ा सा आप तेल डालेंगे और ये बन के रेडी। तो बस इसमें इस तरह बत्ती को तेल में डाल दीजिए। तो बस हमारा पानी वाला कैंडल बन के रेडी। इसी तरह से मैं ग्लास में डाल रही हूँ। बस मैंने एक मोती का माला डाल दिया, कुछ मोतियाँ डाल दी और ग्लिटर डाल दिया, बस ऑयल डाल दिया और बत्ती डाल दी। बस इसी तरह से आप तैयार कर सकते हैं। जो भी कलर का ग्लिटर हो, आप कलरफुल इसको बनाना चाहते हैं तो कोई कलर भी डाल दीजिए, तभी अच्छा लगेगा। तो बस इस तरह से आप जला दीजिए। तो देखिए इस तरह बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है। तो हमारा वाटर कैंडल रेडी। तो इस तरह से आप ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये मेरा आइडिया आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video and bye bye.